शेहर में कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो बिना लालच के बेजवान पक्षियों को दाना और पानी के विस्था के लिए सुपका पात्र बनाते हैं उनमें से एक है अशो कुमार जैन आज तक 2600 से ज्यादा आदमी को चुगा पात्र बाट चुके हैं जैन के अनुसार चुगा पात्र बनाने में सोड़ा की बोतल और विस्थे सावानों के जरुरत पड़ती है मैं अशो कुमार जैन चिडिया के चुगा पात्र पुरानी सोड़े की बोतल कोल्डरिंग की बोतल इन से बनाता हूँ नीचे गंबले वाली प्लेट इस्टिक करके इसमें जोड़के चिडिया के बैटने के लिए एक डंडी लगाते हैं इसमें बाजरा भरके चिडिया के खाने के लिए लटका सकते हैं इसको देख करके यह करीब हमने 26 सो से ज़्यादा माट चुके हैं इसके बाद एक प्रेणा मिलीगी चिडिया को दाना पानी तो मिल रहा है लेकिन उनका मकान भी होना चाहिए उसके लिए हमने लकडी के घर बनवाए हैं लकडी के घर बनवा करके जिसमें चिडिया अपना अंडे देगी बच्चे को तयार करेगी और उसके बाद ये चिडिया के बच्चे को लेकर उड़ जाएगी इसमें लगाने से ये ड्रिल करके दिवार पर लगाएंगे इससे बिली वगरे से या किसी से जानवर से चिडिया को डर ने रहेगी उनके बच्चों का नुकसान नहीं होगा आज जो चिडिया की गिंती कम होती जा रही है घर में चैकने वाली है जो तो उनको बढ़ाने के लिए ये प्रेज़ना मिली है हमें और हम कर रहे हैं कोई भी हमें इसमें हमें कोई साथ आना चाहता है तो मेरे तरफ से स्वागत है स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें